हिंद साथियों, स्वागत है आपका Rajvali chemistry classes पे। मेरे दोस्तों, हम तो फिर उस वादे के साथ नहीं आ पाया जो वादा हमने किया था कि आपको डेली वीडियो प्रोवाइड कराया जाएगा, क्योंकि मेरा इधर तबीयत ख़राब हो गया था, अभी भी मेरा तबीयत ख़राब है, ठीक है, इसीलिए हम उतना आज बेटर नहीं समझा पाएंगे जितना समझाते हैं। चलिए फिर भी कोशिश करते हैं। आज जो हम बात करेंगे मेरे मित्र, आज हम बात करेंगे एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है नोमेनक्लेचर। हम पिछले दिन आपको बताए थे रासायनिक समीकरण कैसे बनाया जाता है। रासायनिक समीकरण का आज हम बताएंगे नाम कैसे लिखा जाता है। तो आज उसी पर हम बात करेंगे नोमेनक्लेचर, जिसमें जो होता है, जिसमें तीन चीज़ का जरूरत पड़ता है। और यह जो है सारा जो हम पढ़ाएंगे वह सिर्फ और सिर्फ अकार्बनिक यौगिक का हम नामकरण लिखने के लिए आपको बताएंगे, ठीक है। जैसे आपको रासायनिक सूत्र दिया रहेगा तो नामकरण कैसे लिखना है, जैसे आप पहले देखिए, पहले इसमें होता है पूर्व लग्न, उसके बाद होता है गिनती, उसके बाद होता है अनुलग्न। रासायनिक नाम लिखने के लिए अकार्बनिक यौगिक का तो पहले का लगेगा, पहले लगेगा पूर्व लग्न, और बाद गिनती, और ओकर बाद अनुलग्न, रासायनिक नाम खत्म। अब देखिए हम पूर्व लग्न के रूप में क्या-क्या यूज करते हैं, कैसे यूज करते हैं। जैसे, जैसे हम पहले आपको हम बात कर दें NaCl, तो यह किसी का रासायनिक सूत्र है और इसका हमको कह दे रासायनिक नाम ज्ञात करने के लिए तो कैसे एक रासायनिक नाम निकालेंगे, तो हम लोग सब कोई जानते हैं, इसको बोलते हैं हम लोग सोडियम क्लोराइड। लेकिन हम लोग ये नहीं जानते हैं कि इसको सोडियम क्लोराइड आखिर कैसे लिखा गया। तो आज हम रासायनिक समीकरण को देखते देखते ओकर नाम बताने वाला जादू सीखेंगे, ठीक है, कैसे ओकर नाम हम बता देंगे। चलिए, तो ये तो पहले हम लोग समझे। इसमें जो पहले लगा है ना, पहले सोडियम, तो इस सोडियम को बोला जाएगा पूर्व लग्न। पहले यह जान लीजिए, पूर्व लग्न, इसको क्या बोलेंगे, पूर्व लग्न। और जो बाद में लगता है उसको हम लोग बोलते हैं अनुलग्न। जो अंतिम में लगे उसको अनुलग्न और जो पहले लगे उसको पूर्व लग्न। तो है गिनतिया केकरा कहता है, तो जान लीजिए। देखिए गिनती का मतलब होता है नंबर, और हम लोग का देखिए गिनती भी अलग-अलग आदमी का अलग-अलग भाषा में अलग-अलग तरीका से होता है। जैसे हम लोग को कहे गिनती गिनने के लिए तो हम लोग स्टार्ट कर देंगे 1 2 3 4 5, लेकिन यह गिनतिया को इंग्लिशवा में कैसे बोला जाता है, उहे एक को बोला जाता है 1 2 थ्री फोर फाइव, ठीक है। अच्छा, जिस तरह से हम लोग एक एक गिनतिया को अगर हिंदी भाषा में, अगर हिंदी क्षेत्र में, हिंदी सब्जेक्ट में पढ़िएगा तो एक दो कहना पड़ेगा, आ इंग्लिशवा में पढ़िएगा तो वन टू कहना पड़ता है। ठीक इसी एक दो को केमिस्ट्री के भाषा में कहा जाता है मोनो। मोनो मतलब होता है केमिस्ट्री के भाषा में एक, डाई मतलब दो, ट्राई मतलब तीन, टेट्रा मतलब चार, पेंटा मतलब पाँच, हेक्सा मतलब छः, हेप्टा मतलब सात, ऑक्टा मतलब आठ, नाइनो मतलब नौ और डेका मतलब दस। यह है हमारा किसका गिनती, यह होता है केमिस्ट्री के क्षेत्र में गिनती। अंडेक डुडेक ये सब का हमको जरूरत नहीं पड़ेगा, जरूरत पड़ेगा बात करेंगे, ठीक है। चलिए, तो ये बात आप सीखे कि गिनतियाँ कैसे होता है। जैसे हम लोग का होता है एक दो, उसी तरह से इसमें होता है मोनो डाई ट्राई टेट्रा, इस तरह से इसका गिनती होता है केमिस्ट्री में। चलिए, यहां तक आप गए होंगे समझ। पूर्व लग्न अनुलग्न भी आप समझ गए। देखिए पूर्व लग्न में क्या होता है, पूर्व लग्न में होता क्या है, तो यहां पर हम आपको देखिए कोष्ठ में लिख करके रखे हैं, सेम नाम लिखना लिखा जाता है। क्या किया जाता है, सेम नाम लिखा जाता है पूर्व लग्न में। मतलब जैसे, जैसे देखिएगा, जैसे कि हम यहाँ पर जो बात किए थे आपका सोडियम क्लोराइड का, तो सोडियम क्लोराइड, तो इसका अगर सोडियम है तो इसको हम लोग सोडियम में लिखे थे, लेकिन इसमें परिवर्तन किए थे, क्लोरीन को क्लोराइड किए थे। तो पहले हम पूर्व लग्न का बात कर लेते हैं। तो जरा पूर्व लग्न में जान लीजिए, किसी का भी अगर पूर्व लग्न कोई भी रासायनिक अभिक्रिया में पहले आए तो उसको पूर्व लग्न कहते हैं और ओकर नाम सेम होता है। जैसे किसी रासायनिक अभिक्रिया में हाइड्रोजन पूर्व लग्न के रूप में पहले आ जाए तो इसका नाम हो जाएगा हाइड्रोजन, यानी कि हाइड्रोजन है तो एकर नाम हाइड्रोजने लिखा जाएगा। अगर किसी के पूर्व लग्न के रूप में सोडियम आ जाए तो सोडियम को हम पूर्व लग्न होने के कारण इसको हम सोडियम ही लिखेंगे। अगर किसी के <coughs> पूर्व, पूर्व लग्न के रूप में जिंक आ जाए, जिंक पूर्व लग्न का मतलब रासायनिक अभिक्रिया में पहले, तो इसको हम लोग जिंक का जिंक ही लिखते हैं, ठीक है। अगर आ जाए, आपका हो जाए जिंक हो जाए, जैसे कॉपर आ जाए तो कॉपर का हम लोग कॉपर ही लिखते हैं, कॉपर कॉपरे लिखते हैं, ठीक है। अगर सल्फर आ जाए, सिलिकॉन आ जाए, तो सिलिकॉन आ जाए तो सिलिकॉन का हम लोग सिलिकॉन ही लिखते हैं। जो पहले आ जाए पूर्व लग्न के रूप में उसका नाम लिख देते हैं हम लोग। जो भी रासायनिक अभिक्रिया में पहले आएगा ओकर सेम टू सेम नाम लिख दीजिए, वो तो हो गया आपका पूर्व लग्न। जैसे कैल्शियम आ जाएगा कैल्शियम लिखिएगा, नाइट्रोजन आ जाएगा नाइट्रोजन लिखिएगा, ऑक्सीजन आ जाएगा ऑक्सीजन लिखिएगा, यानी कि जो जो आ जाएगा वो सब का नाम लिख देना है, उसको हम लोग बोलेंगे पूर्व लग्न। आप यहां तक समझे, पूर्व लग्न समझे, यानी कि सेम नाम लिख देना है। जो जो तत्व शुरू में आ जाए, जैसे क्लोरीन आ जाएगा तो क्लोरीन लिख देंगे, ठीक है।